नमस्कार बच्चों आई होब कि आपके नीट की प्रिप्रेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और आप सब लोग स्वस्थ होंगे तो बेटा हम लोग जो यूटूब पे पढ़ने वाले थे उसमें आज की सिरीज जो है आज का जो लेक्चर है वो हम स्टार्ट करने वाले है प्लांटी फोटो सेंथेसिस देखिये में तो ये एक सब्द लगता है एक वर्ड लगता है अपने को कि फोटो सेंथेसिस एक छोटा सा वर्ड है लेकिन बेटा जी जब आप इसके इंपोर्टेंस को समझोगे तब आपको पता चलेगा कि ये जो फोटो सेंथेसिस की प्रो हम लोगों का existence इस nature में हो सकता है क्या क्या हमारा nature sustained कर सकता है क्या क्या यह जो diversity है मारे nature में जितनी भी वो diversity maintain हो सकती है क्या इन सबका answer जो होगा वो आज हम इस chapter में ढूंडने की कोशिस करेंगे कि photosynthesis का actual importance क्या है हम लोगों के लिए तो चलिए हम start करते हैं कि photosynthesis जो है उसमें सबसे पहले हम सुरुवात करें कि photosynthesis का जो introduction है कि जैसे मैंने आपको अभी कहा कि photosynthesis ना केवल green plants के लिए ना केवल green plants के लिए बाकी इस earth पर रहने वाले हर organism के लिए एक बहुत important process होती है सर बहुत important कैसे जैसे माल लीजिए for human being की बात करें पन तो हमारे लिए photosynthesis important कैसे हुआ तो उसके हम बात करेंगे अगर बात कहें हम कि जैसे दूसरे जो mammalia हैं उनके लिए कैसे important हुआ या कहें हम किसी भी तीसरे जो species है उसके लिए या आप simple भासा में कहो तो कहें दो पूरी diversity के लिए photosynthesis कैसे important होता है तो उसका एक ही region है क्या कि हमारे जो अर्थ है उस पे जितने भी organism हैं उनके लिए जो food बनता है उसमें सबसे primary source of food जो होता है वो photosynthesis ही होता है यानि सब के लिए food का formation जो है वो photosynthesis की process है अगर photosynthesis नहीं होगा तो food नहीं बनेगा और food नहीं बनेगा तो food chain maintain नहीं होगी food web maintain नहीं होगा और जहां food web maintain नहीं होता है खादे जाल जहां पर maintain नहीं होता है वहाँ कोई भी ecosystem stable नहीं होता है यानि हम biodiversity या ecosystem को stable रखना चाहते है तो photosynthesis बहुत important process होती है photo synthesis है इस photo synthesis की reaction के बारे में सब को पता होगा कि photo synthesis की जो reaction होती है उस reaction में क्या-क्या चीजे रहती है जी तो photo synthesis की जो reaction है यहां से हम सुरू करते है कि उसकी reaction में क्या events होंगे और उस event में कौन सा particle या कौन सा component किस role को play करने बाला है तो चलिए हम start करते हैं इसके reaction को तो photosynthesis की जब हम reaction लिखते हैं तो उसकी reaction में क्या क्या लिखा जाता देखिए समझने की कोशिस करना आपको सबसे पहले हम यह कहते है कि photosynthesis में co2 जो होता है यह involved होता है किसके साथ water के साथ तो co2 reaction करेगा किसके साथ वोटर के साथ ठीक है तो co2 ने वोटर के साथ रियक्षन की और जब वोटर के साथ रियक्षन करता है किसकी परजेंस में सनलाइट तो यहां पर लिखते हैं हम सनलाइट की परजेंस में इसने और क्लोरोफिल क्लोरोफिल और सनलाइट की परजेंस में इसने नहीं आपको समझना यहां पर यह पड़ेगा कि food बनाएगा तो क्यों बनाएगा और कौन बनाएगा पहले यह समझे देखो कि जब में photosynthesis की reaction होती है तो उसमें जो water का molecule यहां पर तूट जाता है बेटा water का molecule क्या हो जाएगा तूट जाएगा किस में तो यह तूटेगा H plus और OH माइनस किस में तूटा H plus और OH में यानि water को मैंने तोड़ दिया H plus और OH माइनस में अब यह जो H plus होगा यहां पर यह H plus इस CO2 के साथ में react करेगा यानि मैं सरल भासा में कहूं तो यह कह दूँ कि यह H plus किस के साथ जाकर के जुड़ जाएगा बच्चों यह H plus जो है वो जाकर यहां पर जुड़ जाएगा reduction यानि H plus CO2 के साथ जुड़ेगा that is called a reduction reaction यानि यहाँ पर क्या हो गया reduction हो गया अब CO2 के साथ H plus जुड़ा तो इसकी वज़े से क्या बनने वाला है इसकी वज़े से यहाँ पर बन जायेगा C6H12O6 यानि food या कह दो glucose तो glucose का जो formation हुआ समझे आप glucose का जो formation हुआ वो किस process से हुआ तो हम कह सकते हैं reduction reaction से हुआ दूसरा important चीज कि glucose के formation में कौन-कौन involved हुआ तो हम यह कह सकते हैं कि glucose के formation के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होता है वो CO2 होता है ठीक है और water जो है इसमें से सिरफ H प्लस आयन ही food बनाने में काम आते हैं तो water में से सिरफ H प्लस काम आएगा और CO2 पूरा का पूरा एड होकर के glucose का formation कर देता है that process is called reduction reaction तो food बनता है reduction से ठीक और यह जो food बनाने वाली process होती है इसी को ही हम क्या कहे देते हैं dark reaction that is called a dark reaction तो इसी को क्या बोलेंगे dark reaction किस जगे पर होती है यह तो यह होती है stroma में तो यह देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीजे मैंने एक साथ बता दी आपको क्या क्या कि जब photosynthesis होगा तो food जो बनता है उस food को बनाने के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार co2 होता है और water में से सिरफ h plus जिम्मेदार होगा ठीक यह h plus इसके साथ जुड़ेगा तो h plus का जुड़ना reduction that means reduction reaction होई और reduction होते ही क्या बन जाएगा food यानि food बनता है reduction process से and that process is called dark reaction जो होती है stroma में ठीक है सर यहां तक की बात समझ में आई तो सर अब यह जो oh बच गया है इसका क्या होने वाला है तो यह जो oh बच जाता है यहां पर water में से oh बचा सिरफ यह oh जो है यह होगा oxidize यानि इसका क्या होने है इसी को हम कह देते है light reaction इसी को क्या बोलेंगे light reaction और light reaction कहां पर होती है ग्रेना वाले portion में होती है तो light reaction होगी या कहें दो oxidation होगा कहां पर ग्रेना में और उसी oxidation की process की तो क्या बन जाएगा यहां पर Oxygen बन बहुत महतोपूर्ण चीज बहुत इंपोर्टेंट चीज क्या हुई कि फोटो सेंथेसिस में फोटो सेंथेसिस के टाइम पर जो ऑक्सीजन रिलीज होती है देखिए ज्यान से फोटो सेंथेसिस में जो ऑक्सीजन यहां पर रिलीज हुई यह ऑक्सीजन कहां से आए जी क्या CO2 से आई है क्या नई क्यों क्योंकि CO2 वाली oxygen तो देखिए कहां चले गई है food बनाने में तो यहां पर जो oxygen रिलीज हुई है वो कहां से आई है वो आई है water से यानि environment में जो oxygen रिलीज होगी वो water की oxygen ही रिलीज होती है इस process को कहते है oxidation process या light reaction कहां पर होती है ग्रेना में और साथ में ही इसमें थोड़ा amount water का भी बन जाता है तो यह पूरी reaction रहती है आपके photosynthesis की I hope कि आपको यह चीज समझ में आई होगी यह बिल्कुल basic चीज है यह बिल्कुल basic reactions को conclude करके लिखा जाता है थीक है जिसमें dark reaction एक food और एक oxygen तो बैटा यह food होता है यह क्या रहेगा तो इसको हम कहते हैं यह photosynthesis का main product होता है यह क्या हो जाएगा main product of a photosynthesis got it but oxygen oxygen is not a main product oxygen बनता जरूर है लेकिन main product नहीं है oxygen क्या हो जाएगा तो oxygen को हम कहते हैं co-product यानि photosynthesis का यह co-product होता है oxygen जो environment में release हो जाता है तो यह रहा सबसे पहले photosynthesis के reaction के बारे में तो second topic आता है definition of photosynthesis photosynthesis को define कैसे करें अगर मुझे board के point of view से photosynthesis लिखना है या मुझे subjective point of view से photosynthesis को लिखना है तो कैसे लिखो में तो photosynthesis का simple define mechanism की अगर बात करें तो क्या लिखेंगे तो इसमें हमारी NCRT जो है इसको follow करते हुए लिखते हैं क्या कि photosynthesis a phygeochemical process which type of process it is a phygeochemical process यह phygeochemical process होती है यानि phygeochemical process है in which sunlight is used sunlight को यूज किया गया है तो in which sunlight is used किसके लिए यूज हुआ for synthesis for synthesis of organic compounds अब organic का मतलब क्या है food organic compounds food हो गया यहां जैसे glucose तो glucose बनाने के लिए sunlight को यूज करके यहां पर यह reaction की जाती है इसलिए इसको क्या कहते है photosynthesis कहा जाता है important यहां वर्ड क्या है आपके नीट के point वी से जो photosynthesis है वो किस type की process है it is a type of physio chemical process in which sunlight is used to form a synthesis of organic components यह इसकी proper definition होती है हमारी NCRT के according ठीक है तो फिर आगे बढ़ते हैं तो NCRT ही हमको यह चीज पूछती है NCRT ही एक अपने को explain करती है कि photosynthesis जो होता है वो किसी भी living organism के लिए एक basis होता है उसके life का basis होता है जैसे हमारी life का basis है plant की life का basis है तो सभी living organism की life का basis किसको माना गया है वो है photosynthesis को क्यों हम उसको basis कहते हैं क्यों हम कह रहे हैं कि उसके बिना उसका life possible नहीं है तो सबसे पहला इसका reason क्या आएगा कि photosynthesis किसी भी living organism की life का basis क्यों माना जाता है पहला सबसे पहला करण क्या है It is a primary source of food यानि जितने भी living organism है सबके लिए primary source of food क्या होगा वो यही होगा कैसे जैसे मान लीजिए हम कह रहें कि इसा टाइगर है उसके लिए primary source of food यह कैसे हुआ तो भाई टाइगर जो है वो खायेगा किसी herbivores को जैसे deer को खा रहा है तो deer जो है वो किसको खायेगा वो plants को खायेगा तो अव्यस है plant के पास food कहा से आया वो आया photosynthesis से लिए directly कहो आप तो सारे के सारे organism के लिए जो food की विवस्ता है फूड का arrangement है वो कौन कर रहा है photosynthesis कर रहा है इसलिए एक तो importance हुई इसकी और दूसरा दूसरा importance इसलिए क्योंकि इसमें oxygen का production होता है यस और हमारे लिए रेस्पिरेशन करने के लिए oxygen बहुत ज़्यादा essential है इसलिए oxygen production और दूसरा primary source of food इन दोनों की विज़े से photosynthesis is the basis of life on earth ये कहा जाता है NCRT के according तो ये मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ में discussion किया तीन पॉइंट बहुत basic चीज़े हैं NCRT की line to line NCRT के जितनी भी चीज़े हैं उनके line to line में यहाँ पर discussion कर रहा हूँ कि कैसे कैसे अपने को questions बन सकते हैं और कौन-कौन से points अपने को ध्यान रखने होंगे तो पहले मैंने तीन points discuss किये पहला introduction जिसमें reaction आ गई फिर आपके definition आ गई और फिर इसको basis of life कहा जाता है क्यों कहा जाता है उसके reason क्या है वो discussion किये हमने तो यह जब point हम discuss कर लेते हैं उसके बाद हमारी NCRT में कुछ photosynthesis के लिए experiments दी वें photosynthesis के बारे में जब पता चला तो बहुत सारे experiments किये गए थे different scientists के थो तो कौन-कौन से experiments हुए तो उनमें हमारे को पहले वो जानना ज़रूरी है जो हमारी NCRT में दिये गए है पहले वो experiments तो हम देखिए यहां से शुरुवात करते है experiments की और सबसे पहला experiment हमारी NCRT ने दिया है Pristley experiment बहुत important चीज़ Pristley का experiment हमारी NCRT में दिया है तो आपको एप चीज़ का पहले यह पता होना चाहिए कि यह जो Pristley scientist है यह वो ही scientist है जिन्होंने oxygen को discover किया तो oxygen discovery कब हुई थी तो इन्होंने 1774 में oxygen को discover किया था यह हमारी NCRT refer करती है हमारी NCRT में लिखा है कि 1774 को इसने Pristley ने oxygen को discover किया अब यह जो experiment हुआ था ने इस experiment में किया क्या था था तो आपको इसमें देख रहे होंगे experiment 2 द्यान से समधना भी यहाँ पर experiment number first and experiment number second दोनों experiment में क्या हुआ क्या conclusion निकला वो discussion करना है अपने को तो सबसे पहले यह वाला जो experiment है experiment number one इस experiment में अगर आप देख रहे हैं तो आपको दिख रहा होगा कि इसमें देखो यह तो है यहाँ पर एक candle यह दिखाई देरा आपको एक candle है इसमें और यह जो है यहाँ पर यह है जी इसमें माईस माईस कैसा है तो माईस है इसमें अभी live condition में ठीक है और candle कैसी है तो candle अभी burn कर रही है यानि जलती हुई मौम बत्ती रखी वी जिस सरल भासा में बोलें तो तो मतलब इस experiment में ये जो bell jar है ये जो bell jar रखावा है इसके अंदर एक तो माई से जो live है और एक candle है जो burn कर रही है भी ठीक है अब हमने क्या किया इस bell jar को यहाँ पलाके रख दिया तो मतलब यह कौन सा system हो गया close system हो गया क्या बच्चों close system का मतलब है अब इसमें ना तो अंदर से कोई air बाहर आएगी ना बाहर से कोई air अंदर जाएगी कोई exchange नहीं हो ना air कब अंदर वाला अंदर है बाहर वाली air बाहर है यह close system बन गया तो इसने तो माइस हो गया जी डेड ठीक है पहले experiment में माइस की डेथ हो गई और दूसरा जो है आप देखोगे candle तो candle में भी क्या हुआ तो हम लिख देंते है चैंडल एस्टिंग्यूस्ट है एस्टिंग्यूस्ट हो गया मतलब है candle जो है या कह दो मॉम बत्ती जो है वह बंद हो हुआ यह हमने एक माइस लिया लाइव एक candle ली बर्न करती हुई जलती हुई उन दोनों को एक बेल जार रखके डख दिया तो थोड़ी देर बाद में देखा माइस की डेथ हो गई और candle जो है वह भी एस्टिंग्यूस्ट हो गई यानि वह भी यहां पर जलना जो है इसका बंद हो गया थेक है यह था experiment number one अब दूसरे experiment आया दूसरे experiment में किया क्या इसनी इसने दूसरे experiment में यह किया कि इसने माइस लिया दखो माइस है इसमें माइस कैसा है लाइवे ठीक है यह candle है तो यह हो जाएगा आपके बन केंडल trendler बी बर्न करती हुए रखे इसनी कौन सा प्लांट था मिंट प्लांट इसने रख दिया अब इसने इन तीनों को कौन-कौन से मिंट प्लांट एक बन करती हुई केंडल एक लाइव माइस इन तीनों को बेल जार के अंदर रख दिया यानि इसने देखा तो इसको बड़ा सर्प्राइज हुआ क्या यह जो माइस था यह माइस कैसा था जी अभी भी लाइव माइस इसने लाइव देखा और केंडल तो केंडल भी यहाँ पर बन करती हुई मिली इसको तो इसको सर्प्राइज हुआ कि यार पहले वाले में माइस डेड हो गया था केंडल जो है वो एस्टिंग्योज जो गयी थे लेकिन दूसरे एक्सप्रिमेंट में माइस लाइव रहा और केंडल बन कर रही है भी भी तो अब यह अपना कॉंक्लूजन देता है क्या कॉंक्लूजन देता है तो कॉंक्लूजन देखिए इसके एक्सप्रिमेंट का क्या है एक्सप्रिमेंट समझ में आ गए आपको फस्ट और सेकंड दोनो experiment में mice की death क्यों हो गई या candle जो है फिस तो उस ने कहा कि पहला जो एक्सिप्रिश्पिरमेंट हुआ था उस एक्सिप्रिमेंट में इस mice ने respiration किया और candle जो जल रही थी इन दोनों की वज़ांचे तो की वज़े से माइस के तो ब्रीधिंग की वज़े से और केंडल के जलने की वज़े से इन दोनों प्रोसेस की वज़े से यहां की जो एर थी वो क्या हो गई एर डैमेज हो गई यहां की एर क्या हो गई बच्छों डैमेज पहले एक्सप्रिमेंट में यह लीजिए एर डैमेज जो हो गई यानि यह जो एर थी वो खराब हो गई किसकी वज़े से खराब हुई पहले experiment में माइस के तो ब्रीध करने की वज़े से और इस candle के जलने की वज़े से और वो एर जो डेमेज हुई उसी वज़े से माइस की death हो गई और प्रसके जो है वो एस्टन स्थेनेघ ओगे तो फिर दूसरी एक्स्परिमेंट में ऐसा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जो एर डेमेज हो रही थी उसे से मिन्ट प्लांट ने क्या कर दिया री स्टोर कर पर किसके importance समझ में यह plant Ki कि यह दोनों अगर यहाँ जिंदा है माइस जिंदा है और यह candle burn कर रही तो वो क्यों कर रही है क्योंकि air damage नहीं हुई है और air damage क्यों नहीं हुई है क्यों कि यहां mint plant हैं तो यहां इसका conclusion हम क्या लेक सकते हैं वो यह लेक सकते हैं कि plants plants are responsible for restoration of air यह air को restoration करने के लिए plants responsible होते हैं उसी वज़य से इस second वाले experiment में एर वापस से restore होती रही तो damage उसका कम होता है और इसी वज़य से mice live रहा और candle बर्न वहाँ पर continue रही यह पहला experiment था आपके प्रिस्कले का तो पहला experiment में आपको conclusion समझ में आगया क्या था पहले experiment की बात कर लिए फिर conclusion लिए और conclusion यह यह कि plants जो है वो responsible होते है restorage of air के लिए यह first experiment है तो फिर second experiment क्या आता है वो होता है इंगेन हाउज experiment second experiment हमारे NCIT में दिया है इंगेन हाउज experiment और इंगेन हाउज experiment जो है यह सबसे पहले हम बात करें कि यह जो scientist है पिनों ने जो experiment किया वो कौन से plants पर तो यहां लिखते है अपन experimental plant experimental plant कौन सा है बच्छों इसमें तो experimental plant जो था इसका वो थे aquatic plants कौन से plants पर experiment किया? aquatic है plants पर इसने experiment किया था ठीक है अब क्या किया? इसकी दो situation थी situation क्या है देखो? आप इसे समझीए कि पहली जो case number one है दो situation लिख रहा हूं में case number one और case number two दो situation से case number one जो है इसमें है light present ठीक है? तो case number one में तो हो जाएगी light present और case number two जो है इसमें light हो जाएगी बच्छों absent मतला भी या तो light present होगी या light absent है अब यह जो aquatic plant यह क्या करने वाला देखो? यह यहाँ पर water हो गया ठीक है? समझना अब experiment को यह water है और इस water के अंदर हम कह रहे हैं कि यह aquatic plant यहाँ पर present है इस type से ठीक है? यह aquatic plant है यहाँ पर भी यह अपने पास water है ठीक? और water में यह aquatic plant हमारे पास present है अब देखिए इंगेन हाउज क्या कहते हैं? इंगेन हाउज यह कहते हैं कि अगर aquatic plant light में present है aquatic plant क्या करेगा? light में अगर present होगा तो इससे कुछ gas release होती है इससे क्या होगी? कुछ gas release होगी और यह plant aquatic है यानि पानी में है पानी में है तो जब gas release होगी तो वो gas यहाँ पर किस form में release होगी? bubbles की form में आएगी क्या? तो इसका मतलब है यहां पर bubbles formation क्या हो जाएगा present तो bubbles formation क्या रहा इसमें present हुआ बात समन में आई या नहीं है आपको क्या कहा इसने कि अगर aquatic plant light की presence में रहेगा तो उससे कुछ gas release होती है और वो gas bubbles की form में बहर निकलती है लेकिन अगर aquatic plant light absent हो तो इससे gas release नहीं होगी और gas release नहीं होगी तो bubbles का formation नहीं होगा bubbles formation absent हो गया तो इससे एक चीज़ यह समझ में आ रही है कि यह जो bubbles निकल रहे है या जो gas release हो रही है वो gas release किस की वज़े से हो रही है light की वज़े से अगर light present है तो bubbles आएंगे light नहीं है तो bubbles नहीं आते मतलब यहां से थोड़ा बहुत importance पता चला किसका light का कि अगर light होगी तो gas release होती है light नहीं है तो gas release नहीं होती है यह experiment था आपका इंगेन हाउज experiment जो aquatic plants भी किया गया था और इससे importance पता चली थी light की कि उसकी presence की वज़े से gas release होती है bubbles का formation होना सुरू हो जाता है यह आपका second experiment है फिर आता है one sack experiment one sack experiment क्या है बहुत simple है one sack क्या कहते है वान सेक नहीं यह कहा simple भासा में कि अगर कोई भी plant growth करता है अगर कोई भी plant कोई भी plant growth करता है तो उसमें glucose का formation होगा ही होगा मतलब यहां पर importance किसकी बताए गई है यहां importance बताए गई है जो वो है glucose formation की तो यहां लिखता है one sack क्या कोडिंग क्या हो जाएगा glucose formation glucose formation present in plants in plants when plant grow मतलब जब plant में growth होगी तो यह in plants during growth यह भी लिख सकते हैं आप डारेक्स लिखना चाहते हो तो in plants during growth कि जब plants में growth होती है तो प्लांट में क्या होगा glucose का formation होना शुरू हो जाता है फिर दूसरा statement क्या का है इनोंने कि यह जो glucose है यह glucose जो है यह convert हो जाता है थोड़ी देर के बाद में किस में तो glucose ही convert हो जाएगा बच्चों starch में glucose किस में convert हुआ है starch में convert हुआ और starch जो होता है इसी को plant क्या कर लेता है storage कर लेगा क्या करेगा इसका storage किया जाता है तो plant पहले जब growth करता है तो glucose बनाता है उसी glucose को starch की form में storage करता है और अपने cell के अंदर रखता है और जब भी उसको उसकी requirement होती है तो वो starch को वापस से utilize करना शुरू कर देता है यह बहु simple सी line जो है वो आपके one sec experiment की है इतना ही आपको ध्यान लखना होता है NCRT recording पूरा experiment आपको पढ़ने की ज़रू होते नहीं होती है तो यह हुआ third experiment फिर इसके बाद में जो सबसे important है जो सबसे important था वो था आपके यह angle man experiment अब इसको समझना यह पूरा detail में पढ़ना क्योंकि य angle man experiment जब हम पढ़ते हैं तो सबसे पहली चीज हमको यह clear होने चाहिए कि angle man ने कौन से plant पर अपना experiment किया बटा तो angle man का जो plant था वो था बच्चों kleidophora कौन से है जी kleidophora plant है और अगर आपको पता है तो यह kleidophora example होता है green algae का kleidophora किसमें आएगा green algae और green algae में भी specific लिखूं अगर में तो तो यह हो जाएगा कि यहां पर filamentus यानि filament के जैसा होगा तो green algae तो है लेकिन उसमें भी filamentus है एक filament होता है green algae का clay डोफ हो रहा ठीक है सर ये बात तो समझ में आ गई अब क्या experiment किया experiment को समझना देखो आप लोग ये आपको दिख रहा होगा इसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं विब्ग्योर सिरीज ठीक है तो ये विब्ग्योर सिरीज आ गई यहां पर अब ये क्या करते हैं देखो समझना आप चीज को समझने की कोशिस करना कि angle man अपने experiment कैसे करते हैं angle man ने plant कौन सा लिया है clay डोफोरा लिया हाँ सर clay डोफोरा लिया तो ये क्या करेंगे इससे clay डोफोरा प्लांट को क्या कर रहे हैं बैटा भी ये तो इसको समझने की आपको जरूरत है थोड़ी सी clay डोफोरा प्लांट को विब्ग्योर सिरीज के अंदर इनों ने रख दिया ये लीजिए ये कौन सा plant है बच्चों यहां पर, यह है Brothers, आपको क्या दिखाए कहा है, नीचे है, विभ्जोर सिरीज, और यह हो गया है यहां पर एक filament किसका, Cladofora का ठीक है अब clickeddofora है green algae green algae इसका मवला photosynthesis करेगा light में बिलकुल करेगा तो यहाँ पर photosynthesis होना शुरू होगा और photosynthesis जब होगा तो आप यहाँ देखेंगे कि यह जो blue light है यह जो यहाँ पर blue light आपको दिख रही है और यह दिख रही है आपको red light क्या होता है थोड़ा ज्यादा होता है यह लेजी इस टैप से यह ग्राफ आया फोटो सेंथिस का क्या कि एंगल में ने यह कहा कि यह जो क्लेडो फोरा होता है यह क्लेडो फोरा एक तो सबसे ज्यादा फोटो सेंथिस करता है ब्ल्यू लाइट में और दूसरा यह सबसे ज्य ये मैं कहता हूँ कि अगर blue light में photosynthesis जादा हुआ तो जितना ज्यादा photosynthesis होगा उतना ज्यादा oxygen भी तो release होगा ना भाई हाँ अगर photosynthesis ज्यादा होता है तो food ज्यादा बनेगा तो oxygen भी तो ज्यादा release होगा यसी लिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर photosynthesis ज्यादा हुआ तो oxygen भी तो ज्यादा release हुआ तो यहाँ पर अगर आप लिखना चाहूँ तो लिख सकते हो यह जो yellow color का graph है वो किसको represent करता है यह represent करता है photosynthesis को यानि यह तो photosynthesis हो रहा है ठीक और अगर मैं बात करों इसमें orange color वाला graph तो यह represent करेगा oxygen ज्यादा प्रोडक्शन और दोनों चीजें क्या होती है एक दूसरे के similar या directly proportional जितना ज्यादा photosynthesis उतना ज्यादा oxygen का production तो blue light में photosynthesis ज्यादा हुआ तो blue light में oxygen भी ज्यादा बनी red light में photosynthesis ज्यादा हुआ तो red light में oxygen भी ज्यादा बनी तो मतलब ज्यादा photosynthesis ज्यादा oxygen कम photosynthesis कम oxygen इसी लिए जब photosynthesis को मैं oxygen के साथ compare करता हूँ इन दोनों graph को मिला के क्या कहा जाता है तो इनको मिला के कहा जाता है action spectra क्या बोला जाता है इनको action spectra कहा जाता है क्यों क्योंकि action spectra क्या represent करता है action spectra represent करता है कि जहाँ photosynthesis ज्यादा है वहाँ पर oxygen भी ज्यादा है जहाँ photosynthesis कम है वहाँ oxygen भी कम होगा इन दोनों को ही comparison में हम क्या बोलते है action spectra का आ जाता है सर ये बात तो ठीक है आपने graph बना दिया हमको समझ में भी आ गया मतलब हमने देख लिया लेकिन ये पता कैसे चला कि इसी जगह oxygen ज्यादा है ये कैसे पता चला इसी जगह oxygen ज्यादा ये कैसे पता चला या यहाँ पर oxygen कम है ये कैसे पता चला तो इसका पता कैसे लगाया एंगल में ने वो समझना blue light में photosynthesis ज्यादा हो रहा इसका कैसे पता लगाया या red light में photosynthesis ज्यादा हो रहा इसका कैसे पता लगाया तो इसका पता लगाने के लिए उन्होंने एक बैक्टिरिया यूज लिया बैटा क्या यूज किया उन्होंने बैक्टिरिया और बैक्टिरिया कौन सा यूज हुआ जी तो भाई जो aerobic bacteria होगा उसको respiration के लिए oxygen चाहिए तो वो वहीं तो ज़्यादा होगा जहाँ oxygen होगी और वैसे यह चीज तो तो aerobic bacteria को अगर हम देखें तो देखो यह जो white color आपको दिख रहे हैं यह क्या है aerobic bacteria तो यह सबसे ज़्यादा aerobic bacteria कहां दिख रहे हैं blue light के आसपास इकठे हो जाते हैं पूरे के पूरे bacteria क्यों क्योंकि blue light जो होती है यहाँ photosynthesis ज़्यादा होता है और photosynthesis ज़्यादा होता है इसलिए यहाँ पर oxygen ज़्यादा बनती है और aerobic bacteria को respiration करने के लिए oxygen की ज़रूरत होती है red light के आसपास देखोगे तो यहाँ पर भी आपको bacteria जो है वो ज़्यादा ही दिखाई देंगे इसके आसपास क्यों क्योंकि यहाँ photosynthesis ज़्यादा है तो photosynthesis ज़्यादा होगा और red light जो होता है इसमें photosynthesis maximum होता है और बाकी जगह photosynthesis का amount जो है वो थोड़ा कम रहता है I think आपको यह समझ में आ गया होगा तो angle main का experiment cladophora green algae पे हुआ ठीक फिर दूसरा कि इनोंने विब्ग्योर सिरीज में जब देखा तो उनको blue light और red light में सबसे ज़्यादा photosynthesis मिला जहां photosynthesis ज़्यादा हुआ वहा ही पर यह oxygen ज़्यादा रिलीज हुई इन दोनों के graph को क्या कहते है action spectra तो photosynthesis का पहला action spectra किस ने propose किया angle main ने किया ठीक और इसका पता कैसे लगाया कि वही oxygen ज़्यादा है तो इसका पता लगाया गया था वो था aerobic bacteria के through क्योंकि blue light और red light में aerobic bacteria जो है इनकी concentration ज़्यादा थी उससे प्रूव हो गया कि यहां पर photosynthesis जो है वो comparatively ज़्यादा होता है यह आपके सबसे important experiment है angle main का experiment यह हुआ complete next नेक्स आता है nail experiment अब यह जो nail experiment है यह क्या represent करता है तो देखो nail जो है इसने जो experiment किया यह experiment में क्या prove करना चाहरे थे तो nail जो है अपने experiment में यह प्रूव करना चाहरे थे कि oxygen released from oxygen released from water यानि CO2 और water जो है न उनमें से कहां से oxygen होती है वो होती है water से यह चीज इन्होंने बता दिती सबसे पहले यह सबसे पहले इन्होंने बताया कि oxygen तो release होती है वो कहां से आते water से आते ना कि CO2 से इन्होंने क्या बताया इन्होंने कहां कि देखिए केस नंबर वन देखिए इन्होंने कहां कि जो बैक्टिरिया होते हैं जैसे परपल और ग्रीन sulfur bacteria कौन-कौन से बैक्टिरिया की बात करें है अपन परपल और ग्रीन पोटो सेंथेटिक बैक्टिरिया पर इन्होंने नेल कहे रहा है कि यह जो बैक्टिरिया है यह एक तो CO2 को यूज लेते हैं अब देखो आपको मैंने जो रियक्शन बताई थे न वह आपको आपको समझ में आएगी इन्होंने एक तो CO2 यूज लिया और दूसरा यहां पर H2A यूज लिया H2O नहीं है समझना आप चीज को इन्होंने क्या किया CO2 और H2A यूज किया है H2A मतलब H2O के अलावा को दूसरा है ठीक है तो यह H2S यूज कर सकते हो आप करना चाहो हो तो H2S कर लो चाहिए है direct H2S यूज किया ठीक है अब आपको बताए इसमें से H प्लस निकलेंगे यह आपने पढ़ा था भी रियक्शन में इसमें से H प्लस निकला तो H प्लस इसमें से निकला तो मैं यहाँ पर इसको क्या कह सकता हूँ इसको मैं H डोनर कह दूँ क्या बच्चों यह बताओ इसको H डोनर कह सकते हैं क्या हाँ यह ना क्लियर है यह बात कि यह H डोनर की तरह behave कौन कर रहा है H2S तो H डोनर यहाँ से H प्लस को release करेगा इस H को accept कौन करेगा तो H को accept करेगा CO2 और जब यह H अगर CO2 के साथ react करता है उस reaction को क्या कहेंगे हम उसको कहेंगे reduction तो अब मुझ आप यह बताइए जो NCRT की language है उसको समझीए अब क्या कहता है NCRT NCRT कहता है कि जो purple bacteria होते हैं उनमें H2S जो है यह oxidized agent होता है यानि इसका तो oxidation होगा क्यों क्योंकि H2S में से H निकला है तो H2S का तो हो गया oxidation और H प्लस किसमें जुड़ गया CO2 में तो CO2 का हो गया reduction और यह reduced होकर कि क्या बना देगा यहां पर यह बना देगा बैटा जी food यानि इससे तो बन गया food ठीक है जी बहुत बढ़िया अब क्या बचा हमारे पास अब हमारे पास बचा यहां पर sulfur तो इससे क्या होगा इस sulfur के थूरू oxidation होगा क्योंकि वो reduction होगे तो यह oxidation और sulfur का जब oxidation होगा तो इससे क्या होगा कोई ने कोई sulfur का oxide जो है वो यहां से release हो जाएगा बाहर यानि simple कहाने क्या होई oxygen नहीं बनी oxygen नहीं बनी लेकिन green plant में क्या होगा समझना अब green plants में क्या होता बैक्टिरिया की condition समझ में आ गई green plant में क्या होता है तो green plant में CO2 आता है और यहां पर hydrogen donor proton donor कौन आ जाता है बच्चों H2O तो H2O किस की तरह काम कर रहा है H2O काम कर रहा है H plus और OH minus यानि मैं कह दूँ यहां पर water किस की तरह काम कर रहा है water यहां proton donor है या नहीं बताइए तो water का क्या हुआ समझ पा रहा है water में से H plus निकला है यानि यहां पर proton donor किस के साथ जाके जुड़ेगा CO2 यानि यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे combined जानों combined हुए reaction क्या हुई reduction यानि CO2 का reduction होता है बच्चों photosynthesis में और CO2 reduced होकर के किसका formation कर देगी food का तो CO2 के reduction से तो बन गया food बहुत बढ़िया जी तो अब क्या बचा हमारे पास अब हमारे पास बचा OH और यह जो OH है इसका होगा अबे oxidation और OH जो है वो oxidation करके किस में बदल जाता है तो इससे O2 release हो जाती है तो इससे प्रूब हो गया कि जो oxygen है वो water से ही release होती है और green plant oxygen को release करते हैं green plant oxygen को release करेंगे bacteria oxygen को release नहीं करते क्यों क्योंकि green plant में proton donor होता है water इसलिए यहां से oxygen रिलीज होती है और bacteria में proton donor water के अलावा H2S आता है इसलिए वहाँ से oxygen release नहीं होती ये चीज नेल ने अपने experiment में बता दिया था लेकिन उसके बाद में थोड़े सालों के बाद में एक scientist आये थे रुबेन और रुबेन ने experiment करके उन्होंने isotope use लिया था और radioactive isotope use ले करके और इस चीज़ को radioactive ने इसके साथ में प्रूव किया था कि oxygen जो है वो वोटर वाली oxygen ही आती है ठीक है O18 को वहाँ यूज लिया isotope को और उसके basis पे उन्होंने प्रूव कर दिया तो पहली बार बताया आपके नेल ने ही था पहली बार नेल ने ही बताया था लेकिन radioactive method से उसको प्रूव किस ने किया था वो था रुबेन एट आल ठी है तो यह आपके नेल के experiment हुआ नेल के experiment के बाद में आता है कि CO2 is required for photosynthesis के लिए जरूरी है हाँ जी बिल्कुल जरूरी है तो इसको experiment से समझते हैं इसको कहते हाफ leaf experiment या mole experiment कहा जाता है आप leaf experiment कहा दो या mole experiment कहा दो यह experiment क्या explain करता जखो इस experiment को जब हम समझने की कोशिस करते हैं तो जैसे यह plant है और इस plant में यह एक leaf है समझना आप ध्यान से यह plant यह इस plant के leaf हुई अब इस leaf में हमने किया किया इस leaf का कुछ portion जो है वो तो हम open रखेंगे यानि बाहर रखेंगे कुछ portion तो ठीक और कुछ portion जो है वो हम यहाँ पर एक जार के अंदर बंद कर देंगे बच्चों कुछ portion को क्या कर दिया जाएगा एक जार के अंदर बंद कर दिया जाएगा तो जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो यह इतना portion मैंने जार के अंदर क्या कर दिया बंद ठीक ह मतलब ये इसके leaf के कितने पार्ट हो गए दो ये जो पार्ट है इसको मैं कह दूँ leaf का ये open पार्ट है जो बाहर की तरफ है ठीक और ये जो पार्ट है इसको कह दें आपन closed पार्ट ये इसका closed पार्ट हो गया तो मतलब leaf के दो पार्ट हो गए एक इस जार से बाहर का एक जार के अंदर का ठीक है इस जार के अंदर मैंने क्या रख दिया के ओएच भी रखा के ओएच क्यों रखा जाता है क्योंकि के ओएच जो होता न ये CO2 को absorb करने के लिए जिम्मेदार माना जाता है अगर पहली बात तो इस जार में CO2 आएगी ही नहीं क्यों क्योंकि ये closed system में बंद है लेकिन अगर मालो फिर भी किसी करण से CO2 आ जाए थोड़ी बहुत तो उसको कौन absorb कर लेगा आपके कोच absorb कर लेगा ठीक है अब आपको ये पता दल गया है कि इस leaf के कितने पार्ट है दो एक इस जार के बाहर का एक इस जार के अंदर का दो पार्ट होगे अब आपको ये भी पता है कि जो बाहर वाला पार्ट है इस पार्ट को CO2 यहां पर अवेलेबल होगी क्या यस CO2 अवेलेबल होगी बाहर वाले पार्ट को तो लेकिन अंदर वाले पार्ट को क्या CO2 अवेलेबल है क्या बच्चों नहीं है क्यों क्योंकि पहली चीज तो ये क्या है closed system है और अगर मालो CO2 थोड़ी बहुत आँ भी जाती है गलती से तो वो KOH यहां पर उसको free नहीं चोड़ेगा अब्जॉर्ब कर लेगा तो अंदर वाले portion के पास CO2 नहीं है बाहर वाले के पास CO2 है जब बाहर वाले के पास CO2 है तो इसका मतलब है बाहर वाला portion जो है वो photosynthesis करेगा अंदर वाला portion photosynthesis नहीं करेगा, बिलकुल ठीक बात है, इसमें photosynthesis नहीं होगा जब बाहर photosynthesis होगा, तो glucose बनेगा, yes, glucose का formation होगा यहाँ पर photosynthesis सबसेंट है, तो glucose भी नहीं बनेगा, तो glucose भी नहीं बना और आपको पता है जब glucose बनता है तो वो starch में बदल जाता है क्या याइस तो starch बाहर वाले portion में present रहेगा क्यों क्योंकि photosynthesis हुआ इसलिए glucose बना glucose से starch में convert हो गया तो बाहर वाले portion में क्या होगा starts present और अंदर वाले portion में starts क्या हो जाएगा अप्सेंट अब सर आपको पता कैसे चलता है कि starch present है या नहीं तो आपने chemistry में पढ़ा होगा iodine test होता है starch की presence या absence के लिए किया जातान कि actually में हुआ क्या फूरी देर बाद में जब हमने इसका result देखा तो result कुछ ऐसा आया कि जहां पर जो portion बाहर के तरफ था जो portion बाहर की तरफ था उसमें क्या रहा result और अंदर वाले में result क्या आएगा दोनों को अलग अलग करके देखते हैं या अंदर वाले पॉर्षन है यह बाहर वाला पॉर्षन इसमें star है वचों यस तो बैटा जिसमें star होता उसका जब ायोडिन क्या जाता है बाहर वालए क्या दिखाई देड़ें अपने को ब्लिउ किलर में ब्लिव क्यों दिखाई देता हैं क्योंकि stars का positive test जो होता है iodine के लिए वो होता है blue color में और अंदर वाला portion जो होगा ये अपने को दिखाई देगा yellow इस color में कई जिगे आपको brown भी लिखावे मिल जाता है लेकिन ये yellow इस color में आपको यहाँ पर दिखाई देता है ये लिजी इस type से तो leaf जो है वो अपने को दो color में दिख रही है अंदर वाली leaf yellow इस color में दिखेगी और बाहर वाली जो leaf है वो वो दिखेगी आपको blue color में कारण उसका समझ में आ गया होगा किसकी वज़े से iodine test की वज़े से तो इससे प्रूव हो गया कि जहाँ CO2 थी वहाँ starch बना और starch क्यों बना क्योंकि CO2 थी वहाँ इसलिए photosynthesis के लिए CO2 important होती है इस experiment से यह प्रूव हो गया और इस experiment को हम क्या कहते है half leaf experiment या mall experiment भी इसको कहा जाता है तो प्यारे बच्चों ये थे आपके main main experiment इतने सारे experiments आपको पढ़ने की ज़रूद नहीं होती है ये main experiments हैं जो आपको NCRT में दे रखें वो हमारे को पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि NEET के examination में main हमारे से वो ही चीज़े पूछी जाती है जो NCRT में होती है हाँ NCRT में है न उसमें थोड़ा सा हम detail में पढ़ना सकते हैं ये एक अलग चीज़ है लेकिन उसके अलावा कोई experiment पढ़ें वो कोई मतलब वाले चीज़ नहीं है तो इतने experiment हमारे NCRT की थे वो हमने complete किये तो आज का जो पहला session था हमारा photosynthesis का ये completely based था experiments पे तो next session में next session जो होगा उसमें हम इससे आगे की बात करेंगे कि photosynthesis जब होता है तो उसके लिए कौन सी location की ज़रोत होती है यानि कहां पर होता है या फिर हम कहें कि photosynthesis जो होता है उसकी process जब होगी तो उसमें कितने reactions होंगी उसमें कौन-कौन से pigments होंगे उन सभी की information के साथ हम जुड़ेंगे फिर से इससे अगले वीडियो में यानि lecture number two में तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा experiment का जो explanation था वो आपको कैसा लगा like और share करके जुरूर बताए और comment section में comment section में अपना experience जुरूर share कीजिएगा और wait कीजिएगा आपके lecture number two का बहुत जल्दी आपसे मिलेंगे lecture number two के अंदर comment section में आप जुरूर बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा मिलते हैं हम फिर से next section में next lecture number two में सब्सक्राइब थाटा वाय वाय जैहिंड जै भारत कि कि